पिछले 100 से भी ज़्यादा दिनों में New Zealand में कम्युनिटी स्प्रेड वाला corona का एक भी केस नहीं आया है। यहाँ cricket का आयोजन हो सकता है, लेकिन अभी वही समर सीजन नहीं आया। ऐसे में New Zealand cricket बोर्ड ने ये ऐलान कर दिया है कि आने वाले समर सीजन में उनकी टीम चार देशों की मेजबानी करेगी। New Zealand cricket बोर्ड ने इसके लिए तैयारी शुरू कर दी है। New Zealand cricket के अनुसार वेस्टइंडीज, बांग्लादेश, पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया इस समर में New Zealand का दौरा करेंगे, जिसमें सैंतीस दिनों का अंतर्राष्ट्रीय cricket निर्धारित है। New Zealand cricket बोर्ड अपने खिलाड़ियों के साथ साथ और इस दौर पर, दौरे पर आने वाली टीमों के साथ क्वारंटाइन बबल को लागू करने पर ध्यान देगा, जैसा कि england और westindies ने अपनी हालिया टेस्ट सीरीज के लिए इस्तेमाल किया था। New Zealand cricket के सीईओ david white ने कहा है, हम कुछ सप्ताह में घोषणा करेंगे। सरकार ने यहाँ बहुत अच्छा काम किया है। वो आगे बढ़कर New Zealand में cricket की बहाली का समर्थन कर रही है। यह वास्तव में सरकार द्वारा संचालित है। ये वास्तव में उनकी प्राथमिकताएं हैं, इसलिए हमें उन सभी प्रबंधित आइसोलेशन नियमों का पालन करना चाहिए जो बनाए गए हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं कि लॉकडाउन की वजह से दुनिया भर में 100 दिन से भी ज़्यादा समय तक इंटरनेशनल cricket बंद थी, लेकिन England West Indies test series के साथ अंतर्राष्ट्रीय cricket की बहाली होगी हुई थी। इसके बाद पाकिस्तान की टीम england के दौरे पर गई। यहाँ तक कि ipl के तेरहवें सीजन की शुरुआत भी अगले महीने हो रही है। ऐसे में अगले कुछ महीने आप कम से कम लाइव cricket का लुत्फ उठा सकेंगे, जिसके लिए फैंस इंतजार कर रहे थे। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल India News Sports को सब्सक्राइब करना ना भूलें।